स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस YouTube channel Test Series Academy में। दोस्तों एक जेपीएससी की तरफ से एक यहाँ बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है और बहुत सारे छात्रों का इससे बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। यहाँ पे देखिए JPSC BREAKING न्यूज़, जेपीएससी ने हाईकोर्ट से संशोधित रिजल्ट जारी करने की इजाज़त मांगी है और इसमें 700 से ज़्यादा अनारक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों के नाम इसमें जुड़ सकते हैं। तो बहुत सारे छात्र जो निराश हो चुके थे, अब उनमें थोड़ी सी उम्मीद की किरण जगी है कि उनका भी अब सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि जेपीएससी ने जिस तरह से लगातार लापरवाही बरत रही थी और बहुत सारे जो इसमें फर्जीवाड़ा था वो सामने आ रहा था, तो इसके कारण कहीं ना कहीं जेपीएससी दबाव में आ चुका था और हाईकोर्ट में मामला जा रहा था और हर दिन कुछ ना कुछ नया, कुछ ना कुछ घोटाला जेपीएससी में सामने आ रहा था इससे संबंधित एग्जाम से। तो उससे आखिर परेशान होकर के दबाव बना, उसके बाद फिर राजभवन ऑफिस ने इसको फिर दबाव बनाया जेपीएससी पे, फिर हाईकोर्ट से दबाव बना, फिर सरकार की तरफ से भी दबाव बना, तब जाकर के जेपीएससी ने आखिरकार हाईकोर्ट से इजाज़त मांगी है कि वो संशोधित रिजल्ट जारी करेगा, जिसमें से लगभग 700 से ज़्यादा अनारक्षित श्रेणी का नाम जुड़ सकते हैं इसमें। तो देखिए पूरा डिटेल न्यूज़ क्या है और आप लोग किस तरह से इसमें फ़ायदा हो सकता है। देखिए बुरा सातवीं जेपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण दिए जाने के खिलाफ दाखिल एलपीए पर झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान जेपीएससी ने झारखंड हाईकोर्ट से संशोधित रिजल्ट जारी करने की इजाज़त मांगी है। इस बात की जानकारी झारखंड हाईकोर्ट के अधिवक्ता झारखंड हाईकोर्ट के अधिवक्ता अमृतांश वत्स ने दी है। प्रार्थी संयम कुमार के अधिवक्ता अमृतांश वत्स ने बताया कि उनके द्वारा दायर की गई याचिका में जिन बिंदुओं पर अदालत से मांग की गई थी, उनमें से कई बिंदुओं पर जेपीएससी में संशोधन की बात कही है। जानकारी के मुताबिक संशोधित रिजल्ट में 700 से ज़्यादा नए वैसे अभ्यर्थियों के नाम जोड़ने की संभावना है जो आरक्षित श्रेणी के नहीं है, यानी कि अनारक्षित श्रेणी में उसको जोड़ा जाएगा। तो ये करके बहुत बड़ी न्यूज़ है। और यहाँ पे देखिए <clears throat> अगली सुनवाई, देखिए यहाँ पे इस मामले की सुनवाई झारखंड हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की बेंच में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई और शुक्रवार को इस सुनवाई के बाद अदालत ने इस मामले में अगली सुनवाई के लिए शुक्रवार की तिथि निर्धारित कर दी है। यानी कि अब जो है ये 18 फरवरी को इसका अगला सुनवाई होगा। तो ये अच्छी न्यूज़ है क्योंकि जेपीएससी ने मांगा है। अब देखते हैं कि जेपीएससी बहुत जल्द इस पर निर्णय लेता है और जो मुख्य परीक्षा था उसको रद्द कर ही दिया गया है, आप लोग सभी जानते हैं। तो देखना अब होगा कि 18 फरवरी को क्या क्या हाईकोर्ट इस पे जो इजाज़त मांगी है, हाईकोर्ट इजाज़त देता है या नहीं देता है, वो 18 फरवरी को क्लियर हो जाएगा। इस बा इस न्यूज़ को आगे भी जो भी ब्रेकिंग न्यूज़ आती है, कुछ भी अगर अपडेट होता है तो उसका नोटिफिकेशन मैं बहुत जल्द अपने चैनल पर लेकर के आऊँगा। अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो कृपया करके आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।